दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि hathras main जो satsang वाला जो कांड हुआ है, satsang वाला जो कांड हुआ, अब तक की लगभग बताया जा रहा है 121 मौतें हो चुकी हैं। तो क्या satsang और जगह भी होते हैं, और तो क्या इतना बड़ा क्या हादसा हो गया कि यहाँ इतना बड़ी संख्या में मृत्यु हो गई और 121 बहुत बड़ी संख्या होती है। और जिस दिन आप देख लेंगे सामने कि यहाँ 121 लाशें पड़ी हुई हैं, आप समझ में नहीं आएगा फिर। तो ये कैसे हुआ? हमारे हिसाब से ये हुआ कि वहाँ का जो बाबा थे, संत थे, जो भी थे, तो हमको लगता है कि उनमें जो भीड़ थी वो उनके चरणों की धूल पाने के लिए और उनके फेंके हुए फूल या चरणों के फूल पाने के लिए इतना ज़्यादा अंधविश्वास, मतलब किसी इंसान को bhagwan बना दे रहे हैं। कब तक ऐसा चलेगा और कब आप सुधरेंगे? और ये आपने देख ही लिया, तो ये जैसे कि ये इंसान है या बाबा है, कोई कुछ भी satsang सुनाता है, अच्छी बात करता है या अच्छा है वो, इसका मतलब ये नहीं उसका उसको bhagwan बना दो। bhagwan क्या है कि bhagwan ने एक ऐसी शक्ति है जो संसार को चला रही है। वैसे कोई वो नहीं है, हम किसी को खे नहीं पहुंचाना चाहते हैं कि हाँ पत्थर में bhagwan नहीं है या उसमें bhagwan नहीं है। bhagwan का अपना एक वो है, लेकिन bhagwan है ज़रूर। जैसे समय की ताकत देखिए और किस्मत की ताकत देखिए तो bhagwan है, लेकिन ये नहीं कि हाँ किसी satsang में जाओ आप और ऐसा करो कि हाँ उस बाबा के चरण छूने के लिए मार इतना हो गए तो वहाँ भगदड़ हो गई तो यहाँ पे ऐसा दिक्कत हो गई। हमको लगता है वो बाबा जब चला होगा तो ऐसा कुछ हुआ होगा कि वहाँ वो उसका दर्शन करने के लिए, चरण छूने के लिए या फूल पाने के लिए, कुछ भी ऐसा कुछ पाने के लिए अच्छा भगदड़ हो गई होगी। यही चीज़ है। वैसे बहुत बड़ी संख्या में मृत्यु हुई है, बहुत दुखद है। हम आपको ये बताना चाहते हैं कि आप लोग भी सावधान रहिए, अपना इस भगदड़ से दूर रहिए और अपनी बुद्धि विवेक से काम करिए।